मैं रंजित GS aajtak में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों BSSC CGL 4 vacancy की आप लोग बड़ी बेसब्री से इंतज़ार कर रहे हैं CGL 4 की वैकेंसी का, और इसके बारे में आप लोग अपडेट जान, जानना चाह रहे थे कि ये वैकेंसी कब तक आएगी और इसमें जो ASO का पद है सहायक प्रशाखा पदाधिकारी, जिस पर मूल रूप से आप लोग सचिवालय सहायक के नाम से जानते हैं, इसके पदों की संख्या कितनी हो सकती है, इसके बारे में आप लोग काफ़ी जानना चाह रहे थे। तो इससे संबंधित अपडेट आ गया है जिसके बारे में हम लोग पूरे विस्तार से जानेंगे। काफ़ी महत्वपूर्ण वीडियो होने वाला है, वीडियो को अंत तक देखिए। अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन का बटन जरूर दबाएं ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों अगर आप BSSC इंटर लेवल या CGL की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, CGL की तैयारी कर रहे हैं, तो आप हमारे GS aajtak, ठीक है, GS aajtak ACADEMY वाले यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस पर तैयारी से संबंधित ही वीडियो आते हैं, जैसे इस पर बहुत सारे सीरीज चल रहे हैं, जैसे MCQ सीरीज चल रहे हैं, इसके अलावा आप देखेंगे तो NCERT सीरीज चल रहे हैं और इसके अलावा और सारे सीरीज बिहार जीके वगैरह का भी सीरीज चल रहा है। तो इस चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, आप इसे ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और आप अपनी तैयारी बेहतर तरीके से यहाँ कर सकते हैं। ठीक है, अब हम लोग जानना चाह रहे थे कि ये सचिवालय सहायक जो है ASO, इसके अगर जॉब प्रोफाइल जानना चाह रहे होंगे ASO के बारे में, तो इसके संबंधित ऑलरेडी वीडियो अपलोड किया हुआ है जिसका आप, जिस पर आप लोगों ने काफ़ी प्यार दिया है। फिर भी अगर अभी तक आपने इस वीडियो को नहीं देखा है तो ज़रूर देखिएगा। हम लोग बात करते हैं सचिवालय सेवा में जो ASO का पद है वो कितने पदों पर संख्या, पदों की संख्या आएगी BSSC CGL 4 के अंतर्गत। ठीक है, CGL 4 के अंतर्गत पदों की संख्या कितनी होगी, इस पर हम लोग डिस्कशन करने वाले हैं। तो जैसा कि आप लोग यहाँ देख पा रहे होंगे, इसमें स्पष्ट रूप से कहा जा रहा है कि बिहार सचिवालय सेवा में पदोन्नति स्वीकृति कार्यरत पदों की का विवरण यहाँ दिया गया है और 1/5/2024 मतलब अप टू डेट है। ठीक है, अप टू डेट है और ये ऑफिशियल है, अप टू डेट है, जिसमें आप लोग देख रहे होंगे कि अगर आपको ASO वाला मैं, अगर आपने वीडियो देखा होगा तो उसमें मैंने बताया था कि किस पद पर आपका प्रमोशन हो सकता है। तो यहाँ स्पष्ट रूप से सभी पदों का के बारे में दिया गया है। ठीक है, तो मुख्य रूप से हमें चूँकि पदों की संख्या के बारे में जानना था तो इसमें देख सकते हैं आप पदों की संख्या। देखिए, बिहार सचिवालय सेवा के अंतर्गत सहायक प्रशाखा पदाधिकारी के स्वीकृत कार्यरत एवं रिक्त पदों का विवरण यहाँ स्पष्ट रूप से दिया गया है। देखिए, इसमें दो तरीके से बहाली होती है ASO का। ठीक है, बहाली जो है वो दो तरीके से होती है। एक बहाली जो होती है वो पदोन्नति से होती है, ठीक है, पदोन्नति से होती है, और दूसरी बहाली जो है वो भर्ती से होती है, सीधी भर्ती हम लोग जिसको कहते हैं। ठीक है, दो तरीके से इसमें बहाली होती है।
और इसमें जो बहाली होती है पदोन्नति से वो 25 परसेंट होती है, मतलब कुल पदों की संख्या का, और 75 परसेंट पदों पर जो है ASO के पदों पर डायरेक्ट बहाली होती है, ठीक है। डायरेक्ट बहाली मतलब एग्जाम लेकर बहाली होती है। चलिए, तो सबसे पहला देख सकते हैं आपकी ASO का जो सीधी भर्ती है 75 परसेंट, उसमें लेवल सेवन के अंतर्गत ये बहाली होता है। कुल स्वीकृत पद है 2490, ठीक है। और 2490 में आप देखेंगे तो बैच के अंतर्गत दिया गया है 2010 बैच के अंतर्गत 10 वरीय पदाधिकारी काम कर रहे हैं और बहत्तर, तीन सौ बहत्तर अतिरिक्त हैं। और 2014 बैच में 303 और 2024 बैच में 1327 पद है जो अप टू डेट है, ठीक है। इसके अलावा इसके अलावा देखेंगे तो रिक्त पदों की संख्या 928 है। कितने हैं? 928 रिक्त पद हैं। और पदोन्नति से जो भरे जाने हैं 25 परसेंट, उसमें भी 856 रिक्त पद है। तो ये पदोन्नति से 856 रिक्त पद भरे जाएंगे, ठीक है। ये रिक्त पद जो है वो पदोन्नति से भरे जाएंगे। तो बहाली कितने पदों पर आएगी? बहाली आप लोग याद रखिएगा, बहाली 928 पदों पर आने जा रही है, ठीक है। कितने? 928 पदों पर ASO के जो पद होंगे वो होंगे। तो स्पष्ट रूप से आप देख रहे हैं कि आपने थर्ड ग्रेजुएट लेवल देखा था, उसमें 1320 ASO का पोस्ट था, ठीक है। तो उसके बाद अगर देखा जाए तो ये 928 एक बड़ी संख्या में पदों की संख्या आ रही है CGL 4 में। तो अगर CGL 4 की तैयारी अगर आप कर रहे हैं, जी जान से कीजिए, अभी से कीजिए, क्योंकि यह एक बड़ी वैकेंसी है। अगर आप सहायक प्रशाखा पदाधिकारी बन जाते हैं तो इसमें काफ़ी अच्छे अपॉर्चुनिटी फैसिलिटीज़ के अलावा बहुत अच्छी इसकी जॉब प्रोफाइल है। और मैंने बिहार एसआई और इसके ASO के पदों का भी कंपैरिजन किया है, चूँकि आप लोगों के डिमांड पर, तो वो भी देख लीजिएगा, उससे भी आपको स्पष्ट हो जाएगा कि कितनी अच्छी पद है, ठीक है। तो डेफिनेट रूप से अभी से आप लोग तैयारी जीजान से कीजिए। रिक्ति जो है वो वैकेंसी जो है वो चुनाव के बाद आएगी, ठीक है। वैकेंसी जो है वो चुनाव के बाद आएगी और चुनाव के बाद जैसा कि मालूम चला है वो जुलाई अगस्त तक ये वैकेंसी आ सकती है, ठीक है। जुलाई अगस्त तक ये वैकेंसी आ सकती है। तो अभी से तैयारी करें और जीजान से लगे, डेफिनेट रूप से आपका इसमें सिलेक्शन होगा। कैसे तैयारी करना है इससे संबंधित भी वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है, कौन-कौन से बुक्स पढ़ना है इस पर भी वीडियो ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। फिर भी अगर कुछ आप लोग विशेष जानना चाहते हैं स्ट्रेटजी वगैरह के बारे में तो आप हमें कमेंट कीजिएगा, मैं आपको ज़रूर इस पर वीडियो बना कर दूंगा। और अभी तक अगर आपने हमारे GS aajtak वाले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।